आज एक चमत्कार दिखाऊंगा, एक ऐसा चमत्कार जो 2024 के लोकसभा चुनाव तक आपको दिखता रहेगा। इन ग्राफिक्स को बड़े ध्यान से देख लीजिए, बड़ी मेहनत से तैयार किया है। जिन चीजों को लेकर मोदी सरकार को बदनाम किया जाना है उसके आंकड़े हैं। पेट्रोल है, डीजल है, एलपीजी गैस सिलेंडर है, और इनकी कीमतों के बारे में भी बताऊंगा। 2004 में जब मनमोहन सिंह की सरकार बनी तब इनके दाम क्या थे, और 2014 में जब मोदी जी की सरकार बनी तब इनकी कीमत क्या थी, और 2023 में इनकी कीमत क्या है। आप बड़े ध्यान से देख लीजिए। इसमें गेहूं, मूंग की दाल और चीनी के दाम भी बताऊंगा, सोने चांदी के भी दाम बताऊंगा, क्योंकि जब महंगाई की बात होती है तो हर चीज आपको देखना जरूरी है। और इसके अलावा खाद्य महंगाई दर की भी चर्चा करूंगा। बड़े ही परिश्रम से ये सारे ग्राफिक्स आपके सामने प्रस्तुत करने वाला हूं। और इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय तौर पर भी जो परिस्थितियां बन रही हैं उसके बारे में भी चर्चा करूंगा। लेकिन उससे पहले, ये सब जानने से पहले एक थोड़ी सी बातचीत जरूरी है, और सबसे पहले RahulGandhi जी के साथ। राहुल जी, आप मोदी जी को 2024 में कैसे हराएंगे? लोगों के पास जाकर क्या विरोध करेंगे, जरा बताइए ना।
प्राइसेस बढ़ती जा रही हैं, महंगाई बढ़ती जा रही है,
महंगाई लेकिन किस चीज की, कुछ स्पेसिफिक तो बताइए।
पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ते जा रहे हैं, इनको सरकार कंट्रोल करे।
चलिए अब केजरीवाल जी से बात करते हैं। केजरीवाल जी, आपको भी तो प्रधानमंत्री बनना है, तो 2024 के लिए मोदी को हराने का सबसे बड़ा मास्टर स्ट्रोक क्या है, आप भी तो बताइए।
लोग महंगाई से बहुत ज्यादा दुखी हैं, बहुत महंगी सब चीजें इतनी महंगी होती जा रही है।
ये बात अब अखिलेश जी, आप भी तो बताइए, आपके पास भी तो कुछ ना कुछ सवाल होंगे जिसके जरिए मोदी सरकार को घेरेंगे, बताइए ना।
महंगाई का क्या जवाब है इनके पास? डीजल पेट्रोल इतना महंगा हो, क्या जवाब है इनके पास? हर जरूरत की चीज महंगी हो रही है, उसके, उसका क्या जवाब है?
अरे आप भी पेट्रोल डीजल, मुझे तो लग रहा था कि आप महंगाई को नेक्स्ट लेवल पर जाकर कुछ कहेंगे, अगर हो तो बता दीजिए।
जो आप कपड़ा पहनेंगे वो महंगा होगा, जो चप्पल आप पहनेंगे वो महंगा होगा, जो सामान आप खाने का खरीदोगे वो महंगा होगा। तो आखिरकार सरकार महंगाई क्या कर रही है?
हाँ, अब सही सवाल दागा है आपने। वैसे तेजस्वी भैया, आप भी तो कुछ कहेंगे, आप तो उप मुख्यमंत्री हैं, तो 2024 के लिए आपका मुद्दा क्या है?
देखिए, कमर तोड़ महंगाई है पूरे देश भर में।
तेजस्वी जी, यही सवाल आपके पापा से भी पूछूं क्या? अच्छा, पापा से नहीं, उनका ऑपरेशन हुआ है, चलिए माता जी से भी पूछ लेते हैं। तो राबड़ी जी, आप बताइए ना, महंगाई को लेकर क्या कहना चाहती हैं?
देश में जो महंगाई है चरम छू रहा है।
अच्छा जवाब है, आई I mean mean, सवाल बड़ा जबरदस्त है। तो Mayawati जी लगे हाथ आप भी बता दीजिए कुछ।
फिर महंगाई के बढ़ने के साथ साथ खेती व किसानी भी काफी ज्यादा प्रभावित हुई।
वाह, अब सुप्रिया जी आप भी कुछ कही डालिए, महंगाई पर जब इतनी बातें हो रही हैं तो आप क्यों चुप रहे?
आप यहाँ क्या बैठ के कर रहे हो? महंगाई के बारे में लड़ो।
सही कहा आपने, जाकर लड़ो। ममता दीदी कुछ कहेंगी आप भी?
কেন এলপিজি গ্যাসের দাম নশো টাকার মতো হয়েছে? এই জবাব আপনাকে দিতে হবে।
समझ में आ गया बांग्ला में भी एलपीजी के दाम, और भी कुछ कहना हो तो वो भी कह डालिए।
পেট্রোলের দাম কেন বেড়েছে জবাব দিন।
समझ गया, आप बांग्ला में ये कह रही हैं ना कि पेट्रोल की महंगाई जो है उस पर जवाब मांग रही हैं, तो राउत साहब आपके पास भी कुछ समस्या है क्या? बोल डालिए।
वो सबसे बड़ी समस्या महंगाई है, पेट्रोल डीजल के जो दाम बढ़ रहे हैं।
अब ओवैसी साहब को क्यों छोड़ें, इनके पास तो हर मुद्दे पर कुछ ना कुछ बोलने के लिए एंगल है, तो महंगाई पर भी तो कुछ ना कुछ बोलेंगे ना, बोलिए ना।
इन्फ्लेशन करप्शन के बराबर है।
तो देखा दोस्तों, 2024 के लिए जो सबसे बड़ी लड़ाई होने वाली है, जो सबसे बड़ा मुद्दा होने वाला है, वो महंगाई है। जब सारे विषय गौण पड़ जाएंगे, क्योंकि मोदी जी तो बड़ा परिश्रम करते हैं ना, तो उनको बदनाम करने के लिए जिस मुद्दे को उठाया जाएगा और जिस पर भ्रमित किया जाएगा, लोगों को कोशिश की जाएगी, वो महंगाई होगा। लेकिन आज के इस वीडियो को देखने के बाद आपके सारे भ्रम दूर हो जाएंगे। साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल। अब किसी भूमिका के बिना सीधे वो जो जादुई बक्सा तैयार किया है ना महंगाई वाला, वो आपके सामने खोलता हूं और आप ये ग्राफिक्स देख लीजिए। एक एक करके कई विषयों को उठाऊंगा और आप बड़े ध्यान से देखिएगा, तभी आपको सारी चीजें समझ में आएंगी। पेट्रोल को लेकर बात करने वाला हूं। 2004, 2014, 2023 में क्या-क्या कीमतें थी। अभी आपको इस ये पूरा संदर्भ समझ में नहीं आएगा, लेकिन जैसे ही मैं इसकी पोल पट्टी खोलूंगा और बताऊंगा तब आपको सारे संदर्भ समझ में आ जाएंगे। 1 मार्च 2004 को पेट्रोल की जो कीमत थी ना, वो सिर्फ तैंतीस रुपये इकहत्तर पैसे थी। आप देख लीजिए, ये आंकड़े रॉयटर की रिपोर्ट है ये। और इसके बाद जैसे ही ये चुनाव जीते, एक और आंकड़ा देता हूं उस समय का, तो जून में ही, 2004 के जून में ही ये रेट बढ़ा दिया गया, पैंतीस रुपये इकहत्तर पैसे कर दिए गए, प्रति लीटर 2 रुपये बढ़ाए गए। आप सोच लीजिए, जब तैंतीस रुपया था, अभी तो 10-10 पैसे में लोग विरोध प्रदर्शन करते हैं। अब आप आइए 2014 में, जब मोदी जी को सत्ता मिली, मतलब मनमोहन सिंह के आखिरी समय में, ये बढ़कर तिहत्तर रुपये सोलह पैसे हो गया। एक मार्च 2014 की ये कीमत है। मतलब मोदी जी को जब पेट्रोल की कीमत मिली तो तिहत्तर रुपये सोलह पैसे, यानी 10 साल में अगर आप देखें तो ये जो पेट्रोल की कीमत है ना, वो दोगुने से भी अधिक हो गई। हम आंकड़ों को बड़े ध्यान से देखते चले जाइए। अब आप आइए लेटेस्ट में 2023 में, और कई दिनों के आंकड़े आप देख सकते हैं। जो लेटेस्ट आंकड़ा है वो आप देखिए, जो पेट्रोल की कीमत है, और ये सारी कीमतें मैं दिल्ली की बता रहा हूं, राजधानी दिल्ली की, क्योंकि अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग टैक्सेस हैं, तो एक यूनिफॉर्मिटी बनाए रखने के लिए मैंने दिल्ली को लिया है। दिल्ली में सौ रुपये से कम है पेट्रोल के दाम, यानी कितना बढ़ा अब वो समझने की कोशिश कीजिए। मैंने जो आंकड़ा निकाला, यदि मनमोहन सिंह की सरकार की दर से दो कार्यकाल के बाद पेट्रोल की कीमत बढ़ती तो जानते हैं इस समय पेट्रोल की कीमत दिल्ली में 140 रुपये प्रति लीटर होती, लेकिन मोदी सरकार में यह कीमत कितनी है? 100 रुपये से भी कम है। तो यह है महंगाई का आलम पेट्रोल को लेकर, जिसको लेकर मोदी सरकार को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। अब आप आगे बढ़िए, डीजल में आइए। डीजल के रेट देखिए, 2004, 2014 और 2023 तीनों के रेट आपको एक एक करके बताता हूं। 1 मार्च 2004 को जो दिल्ली में डीजल की कीमत थी वो थी इक्कीस रुपये चौहत्तर पैसे प्रति लीटर, और ये भी रॉयटर से ही निकाला है, वो रिपोर्ट है। अब रॉयटर से बड़ा पूरी दुनिया में कौन सा रिपोर्ट हो सकता है, तो मैंने रॉयटर को ही यहां पे लिया है। इसके बाद आप आगे बढ़िए, यानी मनमोहन सिंह की जब सरकार बनी तो उन्हें इक्कीस रुपये चौहत्तर पैसे मिले। अब जब मोदी जी को सरकार मिली तो उससे पहले 1 मार्च का ही आंकड़ा आपको दिखा रहा हूं, 1 मार्च 2014 को, ये पीआईबी की रिपोर्ट है। उस समय डीजल की कीमत हो गई पचपन रुपये अड़तालीस पैसे, यानी कीमतों में ढाई सौ प्रतिशत से ज्यादा की बढ़ोतरी हुई। आप देख लीजिए, ये है डीजल की कीमतों का हाल। अब आप 2023 में आइए। अब डीजलों, डीजल की कीमत को आप देखिए, पिछले कुछ दिनों के डीजल के दाम आपको इस रिपोर्ट में दिखाई दे रहे होंगे, और ये नब्बे रुपये प्रति लीटर से कम ही है। यानी अब आप अंदाजा लगाइए जो मैं आपको कहना चाह रहा हूं कि अगर मनमोहन सिंह की कार्यकाल के हिसाब से अगर डीजल के दाम बढ़ते तो इस समय डीजल की कीमत कम से कम एक सौ रुपये होती, करीब एक सौ अड़तीस रुपये होती, लेकिन आज कीमत क्या है? नब्बे रुपये से भी कम है। तो इसका मतलब आप समझ रहे हैं कि महंगाई है वाकई में कितनी है, इसको संदर्भों के साथ जब आप समझेंगे तब आपको समझ में आएगा कि मोदी सरकार ने किस तरीके से पेट्रोल और डीजल के दाम को कम करने में, कम रखने में सफलता हासिल की है। अब पेट्रोल और डीजल के बाद एलपीजी सिलेंडर पर आइए, गैस सिलेंडर पर। और जो मैं आपको रेट बता रहा हूं ये नॉन सब्सिडाइज्ड गैस सिलेंडर है। आप तीनों आंकड़े देख लीजिए एक साथ, 2004, 2014 और 2023 का। अब आप कीमतों को देखिए। 2004 में जो non subsidised LPG gas cylinder है उसकी कीमत थी दो सौ इकसठ रुपये, और ये रॉयटर की रिपोर्ट आपको दिखा रहा हूं। और जब 2014 का समय आया, मतलब मनमोहन सिंह का जो आखिरी समय आया कार्यकाल का, तब की बात बता रहा हूं। उस समय तो एलपीजी गैस सिलेंडर एक बड़ा मुद्दा था, आपको याद है ना कि 8 मिले या 9 मिले या 12 मिले, इस पे सवाल उठते थे। और उस समय जो नॉन सब्सिडी वाला गैस सिलेंडर है, 1 जनवरी को बारह सौ इकतालीस रुपये, आप देख लीजिए बड़े ध्यान से। और उसके बाद जैसे ही 2 महीने बाद चुनाव का एकदम पीक समय आ गया तो 928 रुपये 1 मई 2014 को किया गया। आप बड़े ध्यान से देख लीजिए, यानी 2 कार्यकाल के बाद कांग्रेस सरकार में करीब साढ़े तीन सौ प्रतिशत कीमतें बढ़ गई। आप बड़े ध्यान से समझिएगा कितनी कीमतें बढ़ी हैं, क्योंकि हर चीज तो सापेक्षिक होता है ना, हवा में तो कोई चीज होती नहीं है। अब आप आइए 2023 में, जो लेटेस्ट आंकड़ा मुझे दिखाई पड़ रहा है 1103 रुपये है। अब आप कीमतों का आकलन लगाइए कि अगर कांग्रेस के कार्यकाल के हिसाब से तुलना करें तो इस समय कायदे से नॉन सब्सिडाइज्ड गैस सिलेंडर इसकी कीमत बत्तीस सौ रुपये से अधिक होती। बत्तीस सौ रुपये मतलब अगर मनमोहन सिंह की सरकार चल रही होती ना तो इस समय बत्तीस सौ रुपये। और मनमोहन सिंह जब कह रहा हूं तो महागठबंधन याद रखिएगा, और अब तो जो महागठबंधन है उसमें सब हैं, राहुल से लेके केजरीवाल से लेके ममता, माया, केसीआर सब एक साथ हैं, यानी बत्तीस सौ रुपये होती। और आज मोदी सरकार में गैस सिलेंडर की कीमत सिर्फ ग्यारह सौ रुपये के करीब है। अब आप सोचिए कितनी महंगाई आपको झेलनी पड़ रही है। अब आगे बढ़िए, अब आप गेहूं के आंकड़े देख लीजिए, उसकी भी महंगाई को समझने की कोशिश कीजिए। तीनों आंकड़े आपके सामने हैं, 2004, 2014 और 2023। आप एक एक करके इन आंकड़ों को देखिए।
मनमोहन सरकार जब सत्ता में आ रही थी और पिछली सरकार, दोनों के बीच का काल आपको बता रहा हूं, 2004 में गेहूं का भाव 620 रुपये प्रति क्विंटल था, आप देख लीजिए। और इसके बाद 2014 के कालखंड में आइए, जब मनमोहन सरकार के जाने का समय हुआ, मोदी सरकार के आने का समय हुआ, तब गेहूं का मूल्य 1400 रुपये प्रति क्विंटल हो गया। यानी 10 साल में जो गेहूं का मूल्य है वो दोगुने से भी ज्यादा बढ़ गया। आप देख लीजिए, 620 और 1400 रुपये प्रति क्विंटल। अब आप 2023 के काल में आइए, इस समय जो गेहूं की कीमत है वो 2350 रुपये प्रति क्विंटल है। खबर भी आप देख सकते हैं, मैंने खबरों के जरिए ही आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं। यानी अगर कांग्रेस सरकार की तरह गेहूं की कीमतों में बढ़ोतरी हुई होती तो आप जानते हैं आज गेहूं की कीमत क्या होती? गेहूं के दाम 3150 रुपये प्रति क्विंटल होते। लेकिन मोदी सरकार के समय कितने हैं? सिर्फ 2350 रुपये प्रति क्विंटल। कितना फर्क है। अब आपको समझ में आ जाएगा कि जो Pakistan में हाहाकार मचा ना, अगर मनमोहन सिंह की महागठबंधन की या कांग्रेस की सरकार होती तो इसी प्रकार का हाहाकार यहां भी मच रहा होता। अब गेहूं के बाद दाल में भी आइए, मूंग की दाल का उदाहरण आपके सामने रख रहा हूं। आप देखिए तीनों आंकड़े, 2004, 2014 और 2023। 2004 में मनमोहन सरकार के समय मूंग की दाल है, उसकी कीमत थी 1410 रुपये प्रति क्विंटल। लेकिन 2014 में जब मनमोहन सरकार के जाने का समय हुआ, मोदी सरकार के आने का समय हुआ, तो मूंग दाल का भाव 4500 रुपये प्रति क्विंटल हो गया। यानी सिर्फ दो कार्यकाल में जो दाल की कीमत है वो तीन गुना से ज्यादा बढ़ गई। आप सोचिए, तीन गुना से ज्यादा। अब आप फरवरी में आइए, ये 2023 में आइए, फरवरी 2023 में जो मूंग की दाल की कीमत है वो 9650 रुपये प्रति क्विंटल है। अब इसे तुलनात्मक तरीके से समझिए, यानी कांग्रेस की सरकार आज अगर होती तो मूंग दाल की कीमत चौदह हजार रुपये से अधिक होती, चौदह हजार रुपये से अधिक होती। लेकिन मोदी सरकार में कीमत कितनी है? सिर्फ 9650 रुपये प्रति क्विंटल। अब आप चीनी में आइए, महंगाई को लेकर एक बड़ा झूठ तो चीनी को लेकर भी फैलाया जा रहा है। आप तीनों आंकड़े देखिए, 2004, 2014 और 2023।
2004 में जब मनमोहन की सरकार आने वाली थी, तब मई 2004 में चीनी छह रुपये तैंतीस पैसे प्रति किलो थी। आप बड़े ध्यान से देख लीजिए, छह रुपये तैंतीस पैसे। और 2014 में आइए, जब मनमोहन सरकार के जाने का समय, मोदी सरकार के आने का समय हुआ, तो दो तो इसकी कीमत जो अधिकतम कीमत है वो उनतीस रुपये पचपन पैसे तक पहुंच गई, यानी पांच गुनी कीमत। कीमतों में तो थोड़ा बहुत हेर फेर होता है, तो मैं अधिकतम कीमत लेकर चल रहा हूं। देख लीजिए, करीब तीस रुपये, यानी पांच गुनी कीमत। और इस समय जो मोदी सरकार है उसमें चीनी की अधिकतम कीमत, मैं इसमें कोई आपको बिल्कुल फिक्स्ड फिगर नहीं दे रहा, मैंने इसको 35 से 40 रुपये के बीच रखा है। आप जहां भी रहते हो आप जरा टटोल कर देखिएगा कितने रुपए हैं, कितनी कीमत है। अब आप ये समझिए ग्राफिक्स के जरिए कि आज अगर कांग्रेस की सरकार होती तो जानते हैं चीनी की कीमत क्या होती? सवा सौ रुपये से लेकर डेढ़ सौ रुपये के बीच होती। सवा सौ से डेढ़ सौ रुपये के बीच चीनी खाना दूभर हो जाता। ये स्थिति है। फिर जानते हैं सरकार क्या कहती? वैसे भी लोगों को शुगर बढ़ रहा है, चीनी क्यों खाएं? यही तर्क देती सरकार। जैसे मनमोहन जी ने दिया था ना कि रुपये क्या पेड़ पर उगते हैं, वैसे ही बोलते। तो ये चीनी का हाल है दोस्तों। समझिए और सोचिए कि महंगाई को लेकर क्या कुछ हो रहा है। अब जरा सोने चांदी पर आइए, क्योंकि इस देश में सोने चांदी के प्रति लोगों का बड़ा प्रेम है और ये तो त्योहारों से भी जुड़ी हुई चीज होती है ना हमारे सनातन संस्कृति में, तो इसकी भी महंगाई आपको देखना जरूरी है। 2004, 2014 और 2023 के आंकड़ों पर आइए। 2004 में सोने की कीमत 5,850 रुपये प्रति 10 ग्राम थी, लेकिन 2014 में आइए, जब मनमोहन सिंह के जाने का समय, मोदी जी के आने का समय हुआ, तो सोने की कीमत 10 ग्राम अट्ठाईस हजार तीन रुपये थी, यानी चार गुने से भी अधिक। आप सोचिए कितनी कीमत, सिर्फ 10 साल की बात बता रहा हूं, आपकी संपत्ति नहीं बढ़ी, कीमत बढ़ गई। अब आप 2023 में आइए, इस समय सोने की कीमत, सोने की कीमत रोज बदलती है, लेकिन मैंने जो देखा पिछले कई दिनों का तो अट्ठावन से उनसठ हजार रुपये के बीच है 10 ग्राम सोने की। कहीं कम भी हो सकता है, वो तो जो कैरेट है उसके हिसाब से तय होता है। यानी अगर आज कांग्रेस राज होता, महागठबंधन का राज होता, तो आज 10 ग्राम सोने की कीमत सवा लाख रुपए के पार होती, लेकिन मोदी सरकार में इसकी कीमत अट्ठावन उनसठ हजार रुपये ही है। चलिए अब मैं आपको चांदी के रेट दिखाता हूं। 2004, 2014 और 2023 के आंकड़े को देख लीजिए।
2004 में चांदी की कीमत प्रति किलो बता रहा हूं दस हजार रुपये थी, दस हजार रुपये प्रति किलो। लेकिन 2014 में मनमोहन सरकार के दो कार्यकाल के बाद चांदी की कीमत पांच गुना बढ़कर पचास हजार रुपये प्रति किलो हो गई। लेकिन 2023 में आइए, मोदी सरकार के लगभग दो कार्यकाल पूरे होने को हैं, लेकिन इस समय चांदी की कीमत इकसठ हजार पांच सौ रुपये प्रति किलो है। आप सोचिए कितनी कीमत बढ़ी है। यानी यदि आज अगर कांग्रेस की सरकार होती तो चांदी की कीमत ढाई लाख रुपए प्रति किलो होती, लेकिन मोदी सरकार में इसकी कीमत सिर्फ इकसठ बासठ हजार रुपये है, इतना ही है। अब मैं आपको ओवरऑल महंगाई दर, खाद्य महंगाई दर की बात बताता हूं, और यह भी आप देखिए जो आपके जीवन से सबसे अधिक जुड़ा हुआ है। 2004 में जब मनमोहन सिंह के प्रधानमंत्री बनने का समय आया तो उन्हें जो खाद्य महंगाई दर मिली वो तीन दशमलव सात छह फीसदी थी। आप ये देख लीजिए, ये बहुत पुरानी रिपोर्ट आपके सामने रख रहा हूं। लेकिन जो आने वाला समय था ना, वो बड़ा बवंडर थामे हुए था, ये भी आप समझ लीजिए, क्योंकि मनमोहन सिंह के दो कार्यकाल के भीतर महंगाई ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। आप ये देख लीजिए, ग्यारह दशमलव नौ नौ प्रतिशत, बारह प्रतिशत का महंगाई दर पहुंच गया। इस स्थिति में भारत को पहुंचा दिया था जो महंगाई से पूरा देश त्राहिमाम था। एक एक साल के अगर आंकड़ों को देखिए तो आपको 2007 से ही 6 से ऊपर जो बढ़ना शुरू हुआ, 2009 में 10 से ऊपर और 2010 में 11 से ऊपर, यानी 12 प्रतिशत तक जाकर जाकर पहुंच गया। अब आप मोदी सरकार में आइए, जो अधिकतम महंगाई दर है वो अप्रैल 2022 में देखने को मिला। जो अधिकतम महंगाई दर है उसकी बात कह रहा हूं, जब ये सात दशमलव सात नौ प्रतिशत रह गया। लेकिन अधिकतर समय मोदी सरकार में ये जो महंगाई दर है ना, वो पांच फीसदी से कम ही रहा। ये है स्थिति जो महंगाई दर को लेकर जब आप दोनों सरकारों की तुलना करते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर महंगाई दर के खेल को समझना है तो इसको आपको अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य में भी समझना होगा, क्योंकि महंगाई अब वो ऐसा नहीं है कि सिर्फ कोई देश तय कर दे कि नहीं इससे ज़्यादा महंगा नहीं होगा, क्योंकि आपको पेट्रोल, डीजल और दूसरी चीज़ें बाहर से खरीदनी पड़ती हैं। आपके जो, आपकी जो मुद्रा है उसका एक मूल्यांकन होता है बाहरी मुद्रा के साथ, तो पूरी दुनिया को देखना ज़रूरी है। और जब आप पूरी दुनिया के Inflationrate को आप देखेंगे तब आपको समझ में आएगा कि भारत कितनी बेहतरीन स्थिति में, बड़े-बड़े देशों की हालत खराब है। कुछ उदाहरण आपको दिखा रहा हूं।
अमेरिका में महंगाई ने 40 साल के रिकॉर्ड को तोड़ दिया, आप रिपोर्ट देख लीजिए। ब्रिटेन में महंगाई ने 41 साल के रिकॉर्ड को तोड़ दिया और वहां तो इसी वजह से प्रधानमंत्री बदलना पड़ा। और यही हाल दोस्तों पूरे यूरोप का है। सभी पुराने रिकॉर्ड टूट रहे हैं, आप देख लीजिए। अब पड़ोसियों की हालत भी आपको दिखाता हूं, एक आध देशों की। चीन का तो वैसे भी कोई आंकड़ा नहीं आता, वहां तो लोकतंत्र है ही नहीं, वहां मीडिया कवरेज भी नहीं होता उस तरीके से। लेकिन ये रिपोर्ट बताने के लिए काफी है कि चीन किस तरीके से बर्बाद हो चुका है या बर्बादी के कगार पर है। और चीन का ही असर है दोस्तों कि SriLanka दिवालिया हो गया और वहां पर महंगाई दर करीब 74% पर पहुंच गई है। आप देख लीजिए, SriLanka की स्थिति क्या थी वो तो मैं आपको दिखा चुका हूं। चीन का ही असर है कि Pakistan में महंगाई ने 50 साल के रिकॉर्ड को तोड़ दिया है और अब Pakistan भी दिवालिया होने के कगार पर है। इन परिस्थितियों में आपको भारत का जो महत्व है वो पता चलेगा और ये भी पता चलेगा कि भारत में महंगाई दर पूरी दुनिया में सबसे कम है। ये हैं आंकड़े। साथियों, महंगाई एक ऐसी चीज है जिसके बारे में आप कभी भी सोचें तो वो मुद्दा बन सकता है, क्योंकि महंगाई तो हमारे जीवन से जुड़ा हुआ है ना। और जैसे चीज़ें महंगी दिखाई पड़ती हैं या वो कीमती होती हैं तो फिर तो असर भी पड़ता है। मेरे भी घर में असर पड़ता है, आपको भी असर पड़ता है। लेकिन महंगाई को जब आप सापेक्षिक तरीके से देखें, जब आप Compare करते हैं पिछली सरकारों से, पूरी दुनिया से, तब आपको समझ में आएगा कि आखिर में महंगाई वास्तव में कितनी है। क्योंकि ये जो महागठबंधन के लोग हैं, ये तो मोदी को बदनाम करने का यही तरीका ढूंढेंगे ना। उनके पास अब कोई लोकतांत्रिक तरीका नहीं बचा है। वो जानते हैं कि वो मोदी की तरह मेहनत नहीं कर सकते हैं, उनके पास ना कोई विजन है ना मिशन है, इसलिए महंगाई पर लोगों को भ्रमित किया जा सकता है। लेकिन यकीन मानिए कि अगर मोदी की जगह ये महागठबंधन की सरकार होगी तो महंगाई तो और विकट रूप में नजर आएगी। और इसीलिए आपसे निवेदन है दोस्तों कि मैंने जो ये आंकड़े आपके सामने प्रस्तुत किए हैं, ये हर आदमी तक पहुंचाइए जो महंगाई को एक बड़ा मुद्दा मानते हैं। तब उन्हें समझ में आएगा कि अगर मोदी की जी की जगह महागठबंधन की सरकार होती तब उसका क्या हाल होता। मुझे उम्मीद है कि मैंने जो ये मेहनत की है वो आपको पसंद आएगा और आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को पहुंचाने में मदद करेंगे। और आखिर में आपसे वही निवेदन है कि आप मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।